Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज निकाली गई आप सभी कैंडिडेट के लिए। टाटा पावर की तरफ से परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज आउट की गई है। वैकेंसी बहुत अच्छी खासी होने वाली है। मैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊंगा कि इसमें अप्लाई कैसे करना है, क्योंकि टाटा पावर डिपार्टमेंट बहुत बड़ा है लेकिन है प्राइवेट जॉब, और प्राइवेट जॉब्स में सबसे बड़ा प्रोसेस होता है ना गाइस अप्लाई करने का। अगर सही तरीका मालूम है अप्लाई करने का तो निश्चित आपको यहाँ से रिप्लाई आता है। कैसे आता है, कैसे अप्लाई करना है, ए टू जेड प्रोसेस बताऊंगा, तो वीडियोस में बने रहिएगा। और बात रही टाटा पावर की, तो सैलरी की टेंशन मत लेना यार, गवर्नमेंट जैसी सैलरी प्रोवाइड करती है स्टूडेंट को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्टेड होगी, अगर आप अभी तक हमारे चैनल Edulux को सब्सक्राइब नहीं किए, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह latest government and private jobs की इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलती रहे। और जल्दी से कमेंट करके बताओ, आप आईटीआई पास आउट हैं, diploma पास आउट हैं, बी बीटेक किए हुए हैं, कमेंट करके बताओ आपका ब्रांच क्या है, कौन सा ब्रांच है, कितना परसेंटेज है ब्रांच में और कहाँ से आप बात कर रहे हैं, ताकि आने वाले समय में अब जो प्राइवेट जॉब की ये सब अपडेट मिलती है ना, वो सब पहले सिक्योर किया जाता है, कमेंट चेक किया जाता है कि कितने स्टूडेंट आईटीआई diploma डिग्रीज के हैं। और अगर आप किसी भी डिपार्टमेंट की वीडियो चाहते हैं प्राइवेट में तो वो भी कमेंट करके हमें बताएं। चलिए वैकेंसीज की ओर चलते हैं। सो गाइस, हम आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पर टाटा पावर की वैकेंसीज रिलीज़ की गई है। टाटा की जितनी भी वैकेंसीज हो, चाहे टाटा पावर हो, टाटा मेटालिक्स हो, टाटा स्टील हो, टाटा ग्रुप की अलग अलग वेरिएंट हो, यहाँ से वैकेंसीज निकाली जाती है। T C S I O N, I O N ये डिजिटल लर्निंग हब है, वो टी सी एस मत समझ लीजिएगा। टी सी एस की आई ओ एन, इसमें डिजिटल जो भी लर्निंग से रिलेटेड हो गया, जॉब से रिलेटेड अपडेट यहीं पर पब्लिश की जाती है, नहीं तो फिर डायरेक्टली आपको लिंक्डइन पे पब्लिश की जाती है। तो यहाँ से वैकेंसीज आप देख सकते हैं। हालांकि हर एक डिपार्टमेंट का अलग अलग वेबसाइट है, टाटा स्टील का भी अलग है, टाटा मेटालिक्स का भी अलग है, लेकिन मोस्टली वैकेंसीज यहाँ से पब्लिश होती है। चलिए वैकेंसीज की मैं बात करूं, मैं पहले ही टाटा पावर सेलेक्ट कर रखा हूं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। आप देख सकते हैं टाटा पावर, इसमें बहुत सारे वेरिएंट वेरिएंट पोस्ट होते हैं डिफरेंट कैटेगरीज में, लेकिन हम टाटा पावर की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले टाटा पावर में डिस्कस करूंगा कौन कौन सी पोस्ट पर वैकेंसीज है और डेट कब तक है, ये ज़रूरी है देखना, कब तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसीज निकल के आती है मैनेजमेंट ट्रेनिंग, और सारी पोस्टें हैं। मैनेजमेंट ट्रेनिंग की पोस्ट है, मैनेजमेंट ट्रेनिंग में आप देख सकते हैं टाटा पावर से निकाली गई है, ये तीन वीक पहले पब्लिश की गई है और 9 मार्च 10 यानी कि ये कल ही तक लास्ट डेट रखी गई है। मैं बताऊंगा और काफ़ी सारी डेट हैं, देख सकते हो ये सब 6 जून तक डेट है, तो आराम से अप्लाई कर सकते हैं। 11 अप्रैल 2023 तक लास्ट डेट है, अभी टाइम है, टेंशन नहीं लेने का। जस्ट अब ग्यारह अप्रैल तक लास्ट डेट है, तो बहुत टाइम है हर एक पोस्ट के लिए, मैं स्टार्टिंग से बता रहा हूँ। नेक्स्ट पोस्ट फिर से मिल जाएगी, ये टाटा पावर कंपनी इंडिया की किसी भी डिपार्टमेंट से अप्लाई कर सकते हैं, इसकी भी सेम है नौ मार्च और ये आपका पंद्रह मार्च, ये फील्ड सेल्स एग्जीक्यूटिव की रिक्रूटमेंट है। नेक्स्ट है एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग में एचआर में, ये चार अप्रैल को है और कस्टमर रिलेशन मैनेजर में है, ये ग्यारह अप्रैल को है। एक है इंजीनियर की रिक्रूटमेंट है जूनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स की, यहाँ पर diploma कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, डिग्रीज भी। इसको हम ओपन करके चेक करेंगे, ग्यारह अप्रैल 2023 तक इसकी लास्ट डेट रखी गई है। नेक्स्ट है एक जीटी की रिक्रूटमेंट है जो कि छः जून तक अप्लाई कर सकते हैं। और नेक्स्ट वैकेंसी प्रोग्राम एनालिस्ट की रिक्रूटमेंट है, ये सत्रह अप्रैल तक इसकी लास्ट डेट रखी गई है। उसके बाद मैनेजमेंट ट्रेनिंग की फिर से मिल जाएगी, ये नौ मार्च 2023, क्योंकि मैनेजमेंट ट्रेनिंग की अपडेट को लेकर ही मैं आया हूँ। सो प्लीज़ जितने भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं मैनेजमेंट ट्रेनिंग का मौका मत जाने देना, कल ही लास्ट डेट है, जल्दी से अप्लाई कर लो और अभी जाकर ये वीडियो खत्म होती है जाकर अप्लाई कर लो। अप्लाई कैसे करना वो प्रोसेस में अभी मैं बता दूंगा इसमें। ये जूनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की फिर से आपको यहाँ पर रिक्रूटमेंट मिल जाएगी, ग्यारह अप्रैल ग्यारह अप्रैल तक लास्ट डेट है। ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की रिक्रूटमेंट ये छः जून है। अब बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है। जैसे कि मैं एक वैकेंसीज को ओपन करता हूँ लाइक जूनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स की, तो अप्लाई now section जो बटन आपको दिखाई देगा इस पर क्लिक करनी है। सबसे पहले क्या करना है गाइस, टीसीएस पे रजिस्ट्रेशन कर लेना है। विदाउट रजिस्ट्रेशन के कैंडिडेट का अप्लाई बंदा नहीं कर सकता, तो इस पर सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करनी होगी और रिज्यूम ज़रूर भेजें। कैसे अप्लाई करना मैटर करता है, बट आपका सीवी जो है ना, आपका रिज्यूमे जो है वो अच्छे से आपको क्रिएट करके मेल करना होगा और अपलोड भी करना होगा। इसीलिए अपना एक स्ट्रॉन्ग मेल जो है, सॉरी स्ट्रॉन्ग सीवी क्रिएट करें और मेल में कैसे आपको अटैच करना है कवर लेटर, किसके साथ आप रिज्यूमे भी सेंड कर सकते हैं इसको, तो कवर लेटर मैं आपको दिखा देता हूं जो कि हमारे टेलीग्राम चैनल पे है। इससे पहले हम देख लेते हैं इसकी डिटेल्स के बारे में, जो कि जूनियर एग्जीक्यूटिव की जैसे ये निकाली गई है। अब इसमें डिटेल्स हम चेक करेंगे कि एलिजिबल भैया कौन कौन सा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ओपन हो चुकी है। यहाँ पर क्या क्या मांगी गई है टाटा कम्युनिकेशन, यहाँ से टोटल कितनी पोस्ट है, एक सौ तीस। वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, मैंने पाँच सौ वहाँ पे लिखी है, इससे भी ज़्यादा ज़्यादा वैकेंसी है। सैलरी आपको तीन लाख एनुअली मिलने वाली है, अप्रॉक्सीमेटली देखा जाए तो अच्छी खासी सैलरी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। स्किल्स आप देख देते हैं किस किस स्किल्स की ज़रूरत आपको पड़ सकती है। देखो बी मांगी गई है, B-Tech मांगी गई है, M C A, M E, M tech और इसेंशियल क्वालिफिकेशंस यहाँ पर B-Tech एलिजिबल है और योर पास आउट 2017 से 2022 यहाँ पर रहेगी। बशर्ते आपने diploma टू डिग्री कर रखे हैं, जो डी टू डी करते हैं वो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, इसकी ओपनिंग अगर देखा जाए तो मैं दिखा देता हूँ आपको। ओपनिंग देखो ग्यारह जनवरी को ही है, बट ग्यारह अप्रैल तक इसकी ऑनलाइन जो डेट है वो तक है, एप्लीकेशंस की डेट यहाँ पर बताई जाती है। ये अगर फुल हो जाए, इसकी एक चीज़ याद रखना, टाटा में जो भी वैकेंसीज अगर फिल हो गया हो, वैकेंसी फुल हो जाता है ना, तो इसको हटा दिया जाता है। तो अभी ये वैकेंट पोस्ट है और बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकता है। देखो जीरो से एक साल की एक्सपीरियंस, यानी फ्रेशर आराम से अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी अच्छी दे रहे हो तो मौका मत जाने दो यार। हम आए यहाँ पे मैनेजमेंट ट्रेनिंग को लेकर, तो सबसे पहले मैनेजमेंट ट्रेनिंग को अप्लाई करना बता देता हूँ, क्योंकि एक्चुअली मैनेजमेंट ट्रेनिंग का डेट बहुत कम है। मैनेजमेंट ट्रेनिंग की ये पोस्ट मैंने ओपन की, जीरो ईयर बिल्कुल फ्रेशर एलिजिबल है। और देखो यार तेरह लाख एनुअली आपको पैकेज मिलने वाली है, तो बम्पर सैलरी है, मौका मत छोड़ना यार। क्वालिफिकेशंस यहाँ पर हाईली क्वालिफिकेशंस है, लेकिन बी बी टेक भी आपने कर रखी है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। जैसे एक और पोस्ट मैंने ओपन की है जीटी की, देख सकते हैं ग्रेजुएट इंजीनियरिंग ट्रेनिंग की, ये भी बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकता है टाटा पावर में। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बी बीटेक यहाँ पर दोनों मांगेगा, आपने बी कर रखी हो बीटेक कर रखी हो, दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो ये अच्छी खासी रिक्रूटमेंट है यार। इसमें क्या है, अगर आपने diploma भी कर रखी है, diploma देखो इन थ्री ईयर की बी बी एस ए के बाद आपने diploma की है तो बिल्कुल आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। तो डी टू डी आपने कर रखी है तो भी एलिजिबल है। ये थ्री ईयर की ये मत समझ लेना कि थ्री ईयर की सिर्फ diploma अप्लाई कर दें, अरे यार मैं डी टू डी बोल रहा हूँ, diploma टू डिग्री अप्लाई करना, ओके, फ्रेशर diploma नहीं। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जाओ जाकर देखो अप्लाई करने के लिए, निश्चित रिप्लाई आएगी अगर आप अच्छे तरीके से अप्लाई करते हो। कवर लेटर आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, success dilip का लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, जल्दी जाके कवर लेटर शो कर लेना। कवर लेटर मैं दिखा देता हूँ क्या करना है, ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कवर लेटर फॉर आईटीआई, उसके बाद दिखा देगी कवर लेटर फॉर आप देख सकते हैं फ्रेशर एक्सपीरियंस diploma और B-Tech वालों के लिए। तो इस पर कॉपी करना है और ये पूरा मैसेज को इस तरह से कॉपी कर लीजिएगा। अप्रॉक्सीमेटली देख सकते हैं कॉपी का ऑप्शन आ गया, तो ये कॉपी हो जाएगा। फिर व्हाट्सअप पे या फिर अपने ईमेल के ज़रिए डायरेक्टली कॉपी करके आप वहाँ पे अपना रिज्यूमे सेट कर लेना। ये थोड़ा सा एडिट कर लेना यहाँ पर आपकी जो डिग्री है, आप एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस, फ्रेशर है तो फ्रेशर, कब आपने की पास आउट किया है, तो ये सब चीज़ यहाँ पे आप फिल करोगे। ओके गाइस, और अपना ब्रांच यहाँ पे रखना, तो कुछ यहाँ पे एडिटिंग करना होगा, यहाँ पे अपना नाम अपना मोबाइल नंबर फिलअप करना होगा, तब जाके वहाँ पे आप सेंड करोगे। ओके, समझ में आ चुकी होगी। कुछ डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। जितने भी कैंडिडेट हैं जाओ जब से अप्लाई करो। चले मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।